Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने Realme GT या Realme GT Master Edition के फ़ोन में किसी भी एप्लीकेशन को फ़ोन डायलर में हाइड कैसे करेंगे। तो गाइस, फ़ोन डायलर में बहुत ही आसानी से आप लोग हाइड कर सकते हैं। सबसे पहले सेटिंग को ओपन करिए, स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले आइए और यहाँ पे आप लोगों को ऑप्शन दिखाई देगा प्राइवेसी का। सिंपली क्लिक कर देना आप लोगों को प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे। जैसे ही प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, हाइड ऐप का ऑप्शन आप लोगों के फ़ोन में दिखाई देगा। तो हाइड ऐप के ऑप्शन पे क्लिक करना, आपको अपना स्क्रीन पासवर्ड जो भी बनाया हुआ है आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। इसके बाद आप लोगों के फ़ोन में सारे एप्लीकेशन यहाँ पे दिखाई देंगे। जिन भी एप्लीकेशन पे आप जो हाइड करना चाहते हैं, जिन भी एप्लीकेशन को आप यहाँ से सिंपली हाइड कर सकते हैं। इसके बाद मैं आप लोगों को बता रहा हूँ एक्सेस कोड कैसे बनाया जाता है, यानी कि इन एप्लीकेशन को ओपन करने के लिए अगर आप चाहेंगे हाइड कर देंगे और इनको ओपन करना होगा तो एक्सेस कोड की ज़रूरत पड़ती है। तो मैं आप लोगों को आगे बता रहा हूँ एक्सेस कोड कैसे बनाया जाता है। पहले तो आप यहाँ पर जो है सभी एप्लीकेशन को हाइड कर लीजिए, यहाँ से क्लिक करके जितने भी एप्लीकेशन को आपने हाइड करना चाहा यहाँ पे हाइड कर लिया। इसके बाद ऊपर राइट साइड में टू डॉट है, इस पर क्लिक करेंगे, सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप लोग देखेंगे यहाँ पे चेंज एक्सेस कोड का ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पे मिल जाता है। चेंज एक्सेस कोड के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ से आपको फोर डिजिट का कोई भी एक्सेस कोड जनरेट कर लेना है। एक्सेस कोड बनाने के लिए गाइस यहाँ पे आपको एंटर करना होता है हैज। इसके बाद कोई भी फोर डिजिट नंबर आप लोग यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, जैसे कि एग्जांपल के लिए हैज वन टू थ्री फोर। इसके बाद लास्ट में भी आपको हैज इंटर करना है, तभी एक्सेस कोड ए जो है एक्चुअली जो है सही होता है। इसके बाद आप लोगों को वहाँ पे ऊपर जो है राइट का निशान है, सिंपली क्लिक कर देना। यहाँ पे दो से तीन सेकंड वेट कर लेना। इसके बाद आप लोगों को फाइनली मिल जाता है डन का ऑप्शन। डन के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना। अब गाइस हमारे फ़ोन में सब कुछ सेटिंग हो चुकी है, यानी कि हमने जितने भी एप्लीकेशन को हाइड किया यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारे होम स्क्रीन पे नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ जिन एप्लीकेशन को आपने हाइड किया उनको आप ओपन कैसे करेंगे। तो गाइस जिन एप्लीकेशन को आपने हाइड किया उनको ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में फ़ोन डायलर को ओपन करना है। फ़ोन डायलर को ओपन करने के बाद वही एक्सेस कोड यहाँ पे इंटर करना है, जैसे कि हैज वन टू थ्री फोर हैज जैसे इंटर करेंगे सारे जो एप्लीकेशन आप लोगों के सामने आ जाते हैं जितने भी एप्लीकेशन को आपने हाइड किया है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहा होगा। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए।